Good morning. अब हम लोग 11 class का Physics शुरू करने वाले हैं आज से।
Yes sir.
और Physics शुरू करने के पहले सबसे पहले हम लोगों को कुछ बैकग्राउंड जानना चाहिए कि Physics कहाँ से आया। और Physics जानने के पहले हमें साइंस समझना चाहिए, विज्ञान क्या चीज़ है ना। विज्ञान क्या है? विशेष ज्ञान। विज्ञान का अर्थ क्या होता है? विशेष ज्ञान। विज्ञान, इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं? साइंस। विज्ञान को वी जोड़ ज्ञान से बना है। विज्ञान किससे बना है? वी जोड़ ज्ञान। वी का अर्थ विशेष लिया जाता है। विशेष क्या लिया जाता है? विशेष। विशेष ज्ञान, कि विशेष ज्ञान को विज्ञान कहते हैं। यह विशेष ज्ञान क्या चीज है? क्या विशेष ज्ञान है? तारों के बारे में पढ़ना, चंद्रमा के बारे में पढ़ना, आकाशीय पिंड के बारे में पढ़ना, ये पेड़ पौधा कैसे बढ़ रहा है, ये जीव जंतु इतना कैसे बन रहे हैं, कि जनन जीव कैसे करते हैं, जीव कैसे जन्म लेता है, क्यों मर जाता है, हमारे अंदर में स्ट्रक्चर कैसा है, पेड़ पौधा का आंतरिक संरचना क्या है, क्यों धरती दिन रात होती है, क्यों चंद्रमा घूर्णन कर रही है, क्यों पृथ्वी घूम रही है अपने अक्ष पर, क्यों ये परिभ्रमण गति कर रही है। ये विशेष ज्ञान नहीं हुआ? ये विशेष ज्ञान है। ये प्रकृति के रहस्य, प्रकृति में क्या क्या घटित हो रहा है, <clears throat> आकाशीय पिंडों का विभिन्न ज्ञान और जीव जंतु के अंतर्गत विभिन्न परिवर्तन, जन्म से लेकर मृत्यु तक, इसको जानना विशेष ज्ञान नहीं कहलाएगा, ये विशेष ज्ञान है। और इसी विशेष ज्ञान को जब हम अर्जन करते हैं तो हम कहेंगे कि हम विज्ञान प्राप्त कर लिए, अर्थात विशेष ज्ञान प्राप्त कर लिए। तो इस प्रकार विज्ञान को हम विशेष ज्ञान कहते हैं। और विशेष ज्ञान इसका सुविधाजनक, इसको किताबों में क्रमबद्ध ढंग से वर्णन करने के लिए सबसे पहले हम विज्ञान को दो वर्गों में विभाजित कर देते हैं, एक प्राकृतिक विज्ञान और एक भौतिक विज्ञान। एक प्राकृतिक विज्ञान और एक भौतिक विज्ञान। और किसी विद्वान ने विज्ञान के बारे में बताया है कि विज्ञान जो है ये लैटिन शब्द साइंसिया से बना है। किससे बना है? लैटिन शब्द साइंसिया से बना है। SCIENTIA, scientia. Latin के किस शब्द से बना है? साइंसिया। साइंटिया भी इसको बोलते हैं बहुत आदमी। और साइंटिया का अर्थ हो जाता है टू नो। क्या होता है?
To know.
To know means जानना, नॉलेज। क्या होता है?
Knowledge.
नॉलेज मीन्स ज्ञान, और इसको कहते हैं जानना। क्या चीज जानना? वही विशेष चीजों को जानना। क्या चीज जानना? विशेष चीजों को जानना। ये प्रकृति में जो घटित हो रहा है, जो कुछ भी घटित हो रहा है, उस घटनाओं के क्रमबद्ध विशेष ज्ञान को विज्ञान कहते हैं। जानना क्या चीज? प्रकृति में जो कुछ भी घटित हो रहा है उस घटनाओं का क्रमबद्ध और विशेष ज्ञान को विज्ञान कहते हैं। कोई दिक्कत? विज्ञान समझ रहे हैं? अब सुविधा के लिए फिर विज्ञान का हम वर्गीकरण कर देते हैं, एक प्राकृतिक विज्ञान और एक भौतिक विज्ञान। फिर प्राकृतिक विज्ञान को हम दो वर्गों में बांट देंगे, एक हो जाएगा Botany और दूसरा हो जाएगा जूलॉजी।
Yes sir. Botany.
विज्ञान को हम दो वर्गों में विभाजित कर देते हैं, एक वनस्पति विज्ञान और दूसरा जंतु विज्ञान।
जंतु विज्ञान।
किस विज्ञान को? प्राकृतिक विज्ञान को, नेचुरल साइंस को। फिर भौतिक विज्ञान को दो वर्गों में बांटेंगे, एक भौतिकी और दूसरा रसायन शास्त्र। रोहित नहीं समझ पाया?
हाँ सर, समझ।
अच्छा ठीक, समझा रहे हैं, फिर समझ जाएगा। <clears throat> तो विज्ञान का अर्थ एक हिंदी में इसका अर्थ विशेष ज्ञान लिया जाता है ना, तो विशेष ज्ञान को विज्ञान कहते हैं।
हाँ सर। हाँ सर।
और विज्ञान का इंग्लिश जो साइंस है, कहा जाता है इस साइंस की उत्पत्ति लैटिन के साइंसिया शब्द से हुआ है। किससे? लैटिन के साइंसिया शब्द से हुआ है। और साइंटिया भी इसको बोलते हैं। साइंटिया का अर्थ क्या होता है? To know. To know means जानना या नॉलेज। नॉलेज का अर्थ जानना, ज्ञान।
ज्ञान जानना।
हाँ, तो इसका डेफिनेशन निकलता है, प्रकृति में जो कुछ भी घटित हो रहा है उसका क्रमबद्ध
एवं विशिष्ट
एवं विशेष ज्ञान को विज्ञान
कहते हैं।
कहते हैं। कोई दिक्कत?
नहीं सर।
क्या लिखे? प्रकृति में जो कुछ भी घटित हो रहा है उसका क्रमबद्ध और विशेष ज्ञान को विज्ञान कहते हैं। और हमने क्या बताया, विज्ञान को सुविधा के लिए कितने वर्गों में बांटा गया है?
दो वर्गों में।
विज्ञान को सुविधा के लिए
दो।
दो वर्गों में बांटा गया है। एक को क्या कहते हैं?
प्रकृति
प्राकृतिक
प्राकृतिक विज्ञान,
विज्ञान, इसको नेचुरल साइंस कहेंगे। क्या कहेंगे?
Natural science.
Natural science. और एक है भौतिक
भौतिकीय विज्ञान,
विज्ञान, इसको क्या बोलते हैं?
Physical
physical science. क्या बोलेंगे?
Physical science.
SCIENCE, physical science. कोई दिक्कत?
नहीं सर।
फिर प्राकृतिक विज्ञान को हम लोग दो वर्गों में बांटते हैं,
हाँ सर।
एक
बॉटनी।
जंतु विज्ञान,
विज्ञान।
जंतु विज्ञान जिसको जूलॉजी बोलते हैं, ZOO
Biology, Zoology,
zoology. और एक होता है वनस्पति, वनस्पति
वनस्पति विज्ञान,
विज्ञान।
विज्ञान, बॉटनी,
बॉटनी।
बॉटनी। कोई दिक्कत?
नहीं सर।
और फिर भौतिक विज्ञान को दो वर्गों में विभाजित किया गया है, एक भौतिकी
रसायन विज्ञान।
एक रसायन।
और एक रसायन शास्त्र।
रसायन।
और इसी भौतिकी को हम लोग पढ़ने जा रहे हैं, भौतिकी को पढ़ने जा रहे हैं।
Yes sir.
Sir, भौतिक और भौतिकी में क्या अंतर है?
क्या बोला?
भौतिक और भौतिकी में क्या अंतर है?
भौतिक और भौतिकी में क्या अंतर है?
हाँ सर।
हिंदी व्याकरण की कमी है ना। संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण पढ़ा है?
हाँ सर।
याद है?
हाँ, हमें बस याद है।
याद है? बोलो, संज्ञा किसे कहते हैं?
किसी किसी व्यक्ति या वस्तु के भूल गए सर।
तो ये बात तो बोलना था, भूल गया, ठीक ना। तो ठीक है, इसको अलग से, ये व्याकरण का अंतर है और कुछ अंतर नहीं है, ठीक ना।
हाँ सर।
भौतिक शब्द से ही भौतिकी बना है, ठीक ना, विशेषण है। तो भौतिकी जो है, भौतिकी एक विषय है। भौतिकी क्या है? एक विषय है जो विज्ञान की एक शाखा है ना। तो हम कह सकते हैं भौतिकी विज्ञान की वह शाखा है या भौतिक विज्ञान की वह शाखा है। भौतिकी क्या पढ़ेंगे? भौतिक विज्ञान की वह शाखा है। जैसे जंतु विज्ञान क्या है? तो जंतु विज्ञान प्राकृतिक विज्ञान की वह शाखा है। वनस्पति विज्ञान क्या किसे कहते हैं? तो वनस्पति विज्ञान प्राकृतिक विज्ञान का वह शाखा है।
वह
रसायन शास्त्र क्या है? तो भौतिक विज्ञान की वह शाखा।
शाखा है।
स्टार्टिंग इस तरह करेंगे।
Yes sir.
Yes sir.
और भौतिकी का परिभाषा हम लोग बनाएंगे, भौतिकी Physics, भौतिकी की परिभाषा क्या बनाएंगे कि भौतिक विज्ञान की वह शाखा, भौतिक
विज्ञान की भाषा
विज्ञान की वह शाखा।
विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत द्रव्य तथा ऊर्जा और उनके बीच पारस्परिक क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है।
भाषा
भौतिकी क्या है? तो भौतिक विज्ञान की वह शाखा है। किसकी शाखा है?
भौतिक विज्ञान की भाषा
जिसके अंतर्गत द्रव्य, द्रव्य means matter, MATTER, matter means पदार्थ ना, जिसके अंतर्गत पदार्थ तथा ऊर्जा, पदार्थ और ऊर्जा और उनके बीच क्रिया, किस प्रकार पदार्थ ऊर्जा में कन्वर्ट होता है, ऊर्जा पदार्थ में कन्वर्ट होता है ना, बदलता है, तो कहता है उनके पारस्परिक क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है, उसे क्या कहते हैं? भौतिकी कहते हैं। एक बार बोलिए आप लोग देख के तो,
भौतिक विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत द्रव्य तथा ऊर्जा और उनके बीच पारस्परिक क्रियाओं का
अध्ययन किया जाता है। फिर बोलिए एक बार,
भौतिक विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत द्रव्य तथा ऊर्जा और उनके
पारस्परिक क्रियाओं का अध्ययन क्या है? किसी को याद हुआ? बोलो तो रोहित बोलो।
भौतिक विज्ञान के वह शाखा है जिसके अंतर्गत द्रव्य
हाँ तथा, हाँ
ऊर्जा और उसके बीच होने वाले परस्पर क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है।
हाँ हाँ राइट। और कोई बोलेगा?
हाँ सर।
बोलो अंजय।
भौतिक विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत द्रव्य, ऊर्जा और उनके बीच पारस्परिक क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है।
हाँ बिल्कुल सही, ठीक है। तब ये समझ गए। तो अभी हम लोग क्या पढ़े? सबसे पहले पढ़े विज्ञान क्या है। तो विज्ञान, फिर मैं पुनर्रिवीजन करा रहा हूँ। विज्ञान क्या है? तो विज्ञान विशेष ज्ञान को विज्ञान कहते हैं। किसका विशेष ज्ञान? तो ये प्रकृति का विशेष ज्ञान, संसार का विशेष ज्ञान। हम लोग भोजन कर लेते हैं, सोते हैं, मलमूत्र विसर्जन करते हैं, ये तो सबको ही करता है, हर जीव जंतु करता है, जानवर भी करता है, पशु पक्षी भी करता है। तो क्या विशेष ज्ञान हो गया ये? इसको विशेष ज्ञान नहीं कहते हैं। तो कहता है प्रकृति में जो कुछ भी घटित हो रहा है उसका विशेष ज्ञान जब हम प्राप्त करते हैं तो उसको हम कह सकते हैं विज्ञान हमने जाना ना। क्या चीज का विशेष ज्ञान? तो ये तारे क्यों टिमटिमाते हैं, ये आकाशीय पिंड घूर्णन कर रहे हैं क्यों कर रहे हैं, क्यों पिंड एक दूसरे से डिस्टेंस पर बना हुआ है, फिर ये पेड़ पौधा छोटा से बड़ा हो जाता है कैसे होता है, फल कैसे देने लगता है, संतान कैसे उत्पन्न करता है, जीव जनन कैसे करते हैं, इन सब चीज़ों के रहस्यों को जानना विशेष ज्ञान हो गया। इसी विशेष ज्ञान को क्या कहेंगे हम? विज्ञान कहेंगे। विज्ञान को इंग्लिश में क्या कहते हैं? साइंस। विज्ञान का अर्थ क्या हुआ? विशेष ज्ञान। और साइंस शब्द की उत्पत्ति लैटिन के साइंटिया, साइंटिया, लैटिन के साइंटिया से हुआ है। साइंटिया का अर्थ क्या होता है? टू नो, जानना, अर्थात नॉलेज, ज्ञान। और नॉलेज या ज्ञान क्या? प्रकृति के विशेष घटनाओं का ज्ञान, प्रकृति के घटनाओं का विशेष ज्ञान। और इसका डेफिनेशन मैंने लिखा कि प्रकृति में जो कुछ भी घटित हो रहा है उसका क्रमबद्ध, एक सिस्टम से सीखना होगा ना, क्रमबद्ध एवं विशेष ज्ञान को विज्ञान कहते हैं।
हाँ सर।
और विज्ञान को हम लोग सुविधा के लिए कितने वर्गों में बांट देते हैं? दो में। नंबर एक क्या है? प्राकृतिक विज्ञान, इंग्लिश।
नेचुरल भौतिकी
नंबर दो इंग्लिश। फिर प्राकृतिक विज्ञान को सुविधा के लिए कितने वर्गों में बांटा गया? कौन सा? जूलॉजी,
वनस्पति विज्ञान।
बॉटनी। भौतिक विज्ञान को फिर कितने वर्गों में बांटा जाता है? भौतिकी, रसायन शास्त्र। भौतिकी को इंग्लिश में बोलते हैं Physics. क्या बोलते हैं? और इसको केमिस्ट्री, केमिस्ट्री। और हम लोगों को पढ़ना क्या है अभी 11 में? Physics पढ़ना है। Physics का डेफिनेशन हमने क्या लिखा है? द्रव्य तथा ऊर्जा और उनके बीच पारस्परिक क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है, उसे भौतिकी कहते हैं। ये विज्ञान की शाखा है। कैसे विज्ञान की? भौतिक विज्ञान की शाखा है। ठीक।
हाँ सर।
फिर हम लोग भौतिक राशि इसके अंदर पढ़ेंगे।
हाँ सर।
भौतिकी में भौतिकी के नियम को जब हम व्यक्त करेंगे तो भौतिक राशि डेवलप हुआ। फिर भौतिक राशि क्या है उसको पढ़ेंगे, फिर भौतिक राशि का वर्गीकरण पढ़ेंगे, फिर भौतिक राशि को व्यक्त कैसे करते हैं वो पढ़ेंगे।
हाँ सर।
जैसे कि कोई भी भौतिक राशि है ना, हम लोग बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, जैसे द्रव्यमान, कितना द्रव्यमान है तो क्या बोल देते हैं? द्रव्यमान बोलते हैं कुछ हुआ 25 किलोग्राम, 25 kg बोल देते हैं कि नहीं?
हाँ सर। हाँ सर।
तो ये एक भौतिक राशि है। हुआ क्या हुआ? इसको हम Q से सूचित कर देते हैं। और इसका ये क्या हुआ? न्यूमेरिकल वैल्यू हुआ। क्या हुआ? अंकिक मान, n का देते हैं। और ये क्या है? यूनिट है, मात्रा के, इसको U सूचित करते हैं। Q बराबर NU। कोई भी भौतिक राशि बराबर क्वांटिटी बराबर क्या हो जाएगा? न्यूमेरिकल वैल्यू और यूनिट। किसी का 9th class में बहुत भौतिक राशि पढ़े हैं, पढ़े ना?
हाँ सर।
और ये यही चीज तो करते हैं, भौतिक राशि बराबर अंकित मान और फिर मात्रक लिखते हैं। बल कितना है, बल का मान कितना है तो बोल देते हैं 25 10 न्यूटन। क्या बोलते हैं? बल का मान 10 न्यूटन। इसमें बल को हम राशि कहेंगे क्वांटिटी। क्या कहेंगे? क्वांटिटी बराबर न्यूमेरिकल वैल्यू और यूनिट। यूनिट क्या हुआ? न्यूटन। तो Q बराबर NU। ये भी हम लोग अंदर में पढ़ेंगे, ठीक ना। इसको मैं इसलिए बोल दिया क्योंकि ये 9th 8 7 नीचे class फिर पढ़ते चले गए ना, 9th 8 7 6 5 पढ़ रहे हैं भौतिक राशि, तो इसलिए जरा सा याद दिलाया कि भौतिक राशि में न्यूमेरिकल वैल्यू होता है और यूनिट होता है, ठीक ना।
हाँ सर। हाँ सर।
और यहाँ पढ़ेंगे ये यूनिट क्या है, क्या पढ़ेंगे यहाँ यूनिट क्या है, पता ना, ये सब अंदर में पढ़ेंगे।
हाँ सर।
तो इस प्रकार Physics के अंतर्गत बहुत कुछ पढ़ेंगे, ठीक ना, बहुत कुछ पढ़ना है Physics के अंतर्गत। और इसमें फिर हम लोग एक दिन उसका सिलेबस का चर्चा कर लें। तो इस प्रकार हम लोग भौतिकी का परिभाषा खत्म किए।
हाँ सर।
तो भौतिकी किसे कहते हैं? तो भौतिकी भौतिक विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत द्रव्य, द्रव्य माना पदार्थ, तथा ऊर्जा और उनके बीच पारस्परिक क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है, उसे भौतिकी कहते हैं ना।
ऊर्जा। हाँ सर।
और भौतिकी शब्द की उत्पत्ति, जैसे विज्ञान साइंस शब्द की उत्पत्ति लैटिन के साइंटिया से भी है, उसी प्रकार भौतिकी शब्द अर्थात Physics की उत्पत्ति Physics, तो इस प्रकार Physics की उत्पत्ति ग्रीक के फिसिस या फुसिस शब्द से हुई है। Physics वर्ड की उत्पत्ति, Physics शब्द की उत्पत्ति किससे भी है? ग्रीक शब्द PHYSIS, physis या फुसिस, FUSIS, फुसिस से भी है। और फिसिस या फुसिस का अर्थ क्या होता है? नेचर। इसका अर्थ क्या होता है?
नेचर।
नेचर, प्रकृति। कभी कभी ऐसा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बन सकता है, Physics की उत्पत्ति ग्रीक के किस शब्द से भी है? फुसिस से भी है।
हाँ सर।
अब यह फुसिस का अर्थ क्या होता है? नेचर। फिसिस का अर्थ क्या होता है?
नेचर।
जैसे कि साइंटिया का अर्थ क्या होता है? टू नो, जानना। कोई दिक्कत? इस प्रकार Physics समझ गए क्या है। अब हमको Physics में किस class का Physics पढ़ना है? तो दुनिया में Physics के अंतर्गत बहुत कुछ पढ़ना पड़ता है, लेकिन हमको एक दायरे में पढ़ना है। 11 class का Physics पढ़ना है ना।
हाँ सर।
किस class का Physics पढ़ना है? और हम लोग जानते हैं 11 class में Physics NCERT में दो भागों में बटा हुआ है। फर्स्ट बुक में जो है, फर्स्ट बुक में हम लोग 8 अध्याय पढ़ेंगे और सेकेंड बुक में 7 अध्याय पढ़ेंगे। कोई दिक्कत? तो Physics फर्स्ट में जो हम लोग पढ़ेंगे, भौतिकी 1 में जो पढ़ेंगे 11 class का, भौतिकी 1 में फर्स्ट नंबर हम लोग पढ़ेंगे भौतिक जगत। क्या पढ़ेंगे फर्स्ट नंबर? भौतिक जगत। भौतिक जगत। फर्स्ट नंबर क्या पढ़ेंगे? भौतिक जगत। बोलिए एक बार, फर्स्ट नंबर क्या पढ़ेंगे? और दूसरा पढ़ेंगे मात्रक और मापन। क्या पढ़ेंगे? मात्रक और मापन। मात्रक और मापन। क्या पढ़ेंगे? तीसरा पढ़ेंगे सरल रेखा में गति। क्या पढ़ेंगे? सरल रेखा में गति। कोई दिक्कत?
नहीं सर।
चौथा पढ़ेंगे समतल, समतल में गति। बोलिए तो एक बार आप लोग। दूसरा क्या पढ़ेंगे? तीसरा क्या पढ़ेंगे? चौथा क्या पढ़ेंगे? और पांचवा पढ़ेंगे गति के नियम। पांचवा क्या पढ़ेंगे? गति के नियम। बोलिए आप लोग, पांचवा क्या पढ़ेंगे? और छठा फिर पढ़ेंगे, तो हम लोग का परिचित है 9th class का। फिर 6 नंबर भी है कार्य ऊर्जा तथा शक्ति, ये भी हम लोग का परिचित है ना। कार्य ऊर्जा तथा शक्ति, छठा हो गया। और सातवां नंबर, छठा क्या हुआ? छठा बोलिए, छठा बोलिए, कार्य ऊर्जा तथा शक्ति। और कणों के, अगला है कणों के निकाय की घूर्णी गति। कणों के निकाय तथा घूर्णी गति क्या है?
घूर्णी गति।
बोलो रोहित, क्या है?
कणों के निकाय
कणों के निकाय तथा घूर्णी गति क्या है?
तथा घूर्णी गति।
कणों के
घूर्णी गति। क्या यूनिट हो गया ये? सातवां। और फिर आठवां हम लोग का परिचित है गुरुत्वाकर्षण। आठवां यूनिट क्या है? गुरुत्वाकर्षण। इस प्रकार फर्स्ट भौतिकी खत्म हो जाएगा, कोई दिक्कत? और भौतिकी 2, कलम थोड़ा बदल देते हैं, भौतिकी 2 एक बार इसको फिर से बोलिए आप लोग, बोलिए तो पहला यूनिट क्या है? दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, आठवां। और ये सिलेबस इस प्रकार का यूनिट का डिवीजन कहाँ है? एनसीईआरटी बुक में। कहाँ मिलेगा आपको? एनसीईआरटी बुक में। और उसमें भौतिकी दो अर्थात सेकेंड भौतिकी जो है, सेकेंड भौतिकी का पहला यूनिट हम लोगों को मिलेगा ठोसों के यांत्रिक गुण। क्या मिलेगा? ठोसों के यांत्रिक गुण।
यांत्रिक।
पहला यूनिट क्या मिलेगा? ठोसों के यांत्रिक गुण। अब ठोस का है तो और भी होगा, तरल का होगा, यानी द्रव और गैस का।
Yes sir.
तरल मीन्स द्रव और गैस। तो फिर लिखेंगे तरल के
यांत्रिकी
यांत्रिक गुण, ठोसों के यांत्रिक गुण और तरल के यांत्रिक गुण। कोई दिक्कत? फिर हम लोग आगे पढ़ेंगे द्रव्य के तापीय गुण। अगला यूनिट क्या होगा? द्रव्य के तापीय गुण।
तापीय
द्रव्य मीन्स पदार्थ, द्रव्य मीन्स पदार्थ। बोलिए पहला क्या हुआ? नंबर 2, नंबर 3 और चौथा नंबर फिर पढ़ेंगे ऊष्मा गतिकी। क्या पढ़ेंगे? ऊष्मा गतिकी। ये सब चैप्टर बहुत मस्त है, अंदर में पढ़ेंगे बहुत मजा लगेगा पढ़ने में। ऊष्मा गतिकी चौथा यूनिट का नाम क्या हुआ? उसके बाद पांचवा होगा अणुगति सिद्धांत, यानी अणुओं का गति का सिद्धांत। अणु के गति का सिद्धांत भी कह सकते हैं, अणुगति सिद्धांत भी कह सकते हैं, ठीक ना।
हाँ सर।
अणु लिखा होगा शायद अणुगति सिद्धांत, ठीक ना, अणुगति सिद्धांत। ऐसे अंदर में हम लोग पढ़ते हैं अणुओं के गतिक सिद्धांत, ठीक ना, अणुगति सिद्धांत।
सिद्धांत।
छठा यूनिट क्या हुआ?
दोलन।
दोलन। और जो किताब देखा बोलो सातवां यूनिट क्या था?
तरंगे।
तरंग
तरंग। इस प्रकार 7 यूनिट होगा सेकेंड भौतिकी में। अब हम लोगों को सिलसिलेवार ढंग से सबको पढ़ना है। ये भौतिक जगत थोड़ा बकवास चैप्टर है लेकिन बैकग्राउंड है इसलिए बहुत जरूरी है। किसी चीज को पढ़ने के पहले हमको उसका बैकग्राउंड का नॉलेज होना चाहिए। तो भौतिक जगत में क्या है ये पढ़ेंगे, बहुत मतलब एक कंसेप्ट देगा हमको, भौतिकी क्या है, भौतिकी का परिप्रेक्ष्य क्या है, भौतिकी का सामाजिक स्कोप क्या है, सोशल इसका एस्पेक्ट क्या है, टेक्नोलॉजी क्या है, भौतिक तकनीकी क्या है, बात बुझा ना।
हाँ sir.
इसको हम लोग बाद में करेंगे, ठीक ना।
Yes sir.
और स्टार्टिंग में जो हम लोग पढ़ेंगे मात्रक और मापन से स्टार्ट करेंगे, फिर इसको बारी बारी से पढ़ते चलेंगे, इसको कभी पढ़ लेंगे, ये परीक्षा में नहीं आता जाता है, ठीक ना।
Yes sir.
Yes sir.
Competitive view से यह है, कॉम्पिटिशन में इससे पॉइंट एक दो क्वेश्चन उठता है, कोई दिक्कत तो इसको पढ़ेंगे, छोड़ेंगे कुछ नहीं, लेकिन ये थोड़ा सा आप लोग को बोरिंग लगेगा इसलिए इसको बाद में पढ़ेंगे।
नहीं सर।
ठीक है, तो आज यहीं तक रहते हैं, सिलेबस परिचय हम लोग किए, उसके बाद फिर नेक्स्ट क्लास से हम लोग पढ़ाई चालू करेंगे। ठीक है।
Thank you sir.
Thank you sir.